टिक्टों का ही एलान का इंतिजार हो रहा था और उसके बाद जो बाकी धड़ों में से भी कुछ टिक्टों पर एलान होना बाकी था वहाँ पर अब श्रैमात का खेल शुरू हो गया है कुछ निर्दले चुना मैदान में हैं तो कुछ पाला बदल चुके हैं कॉंग्रेस की टिकेट कटने पर एक और नेता भावुक हुए हैं वो हैं आदर्श पाल सिंग और मौके पर आम आदवी पार्टी का दामन खाम लिया है जगादरी सीट पर आम आदवी पार्टी को भी उम्मीदवार मिल गया है आम आद्वी पार्टी ने चुनावी मैदान में आदर्श पाल सिंग को उतार दिया है आप चाहोगे तो मैं चुनाव लड़ूगा परवेज खान मेरे सेवगी अमनानकर से जुड़के इसी बड़ी ख़बर और जानकारी और ये भी समझने कोशिश करेंगे कि अब क्या कहते हैं वहाँ पर समिकर पहले ही उन्हें कॉंग्रेश जोइन कि अगवाई में दिल्ली में ने कॉंग्रेश का दामन थाना था क्यूंकि इससे पहले वह आम आद्मी पार्टी में संग्ठन मंतरी के तोर पर काम कर रहे थे पार्टी में वरिष्ट पदून के पास था लेकिन टिकट की चाहत और सब्स बनावा था कि जिगादरी इसे नाम का ऐलान होगा लेकिन पहरी लिष्ट में यह उसके पाद दूसी लिष्ट जारी उसमें भी नाम का एलान नहीं हुआ कहीं यह असार लग रहे थे कि जैसे ही किसी भी कंडिडेट का गर नाम घोशित हो जाता है तो उसमें बगाव उन्होंने कहा है कि मेरा जो मन था कॉंग्रेस से जूड़ा हुआ था और मैं एलक्षन कॉंग्रेस की टिकट पर लवना जाता हुआ लेकिन भारी मन से अब मैं आम आधरी पार्टी में जा रहा हूं और जो है द्वारे से टिकर जो चुनावी रण में उतरने के लिए त्या बात गए थे कि भुपेदर सिंग हुड़ाउन को टिकेट दिलवाएंगे लेकिन इस सीट पर कुमारी सैलजा की चली अकरम खान को टिकेट मिला है और वो चुनाव मैदान में आब आम आधरी पार्टी की सीट पर टिकेट पर यहां से चुनाव लड़ते नजर आएंगे आ फुन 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 फ्रेश